Hello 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 and welcome. आज इस video में हम एक क्यूट सी किटी कैट बनाने वाले हैं। मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूँ विदाउट एनी एडिट्स। आप पूरा प्रोसेस मेरे साथ बनाते हुए देख पाएंगे और साथ में ड्रॉ भी कर पाएंगे। अगर देखना चाहें तो पॉज कर सकते हैं, रिवाइंड कर सकते हैं, वापस प्ले कर सकते हैं एंड मेरे साथ साथ बना सकते हैं आप इस video में। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मेरे सामने जो डॉक्यूमेंट ओपन है वो ब्लैंक डॉक्यूमेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एट the bottom जो लेयर्स हैं वो नज़र आती हैं। uh, मैं video को थोड़ा सा साइड में कर देता हूँ अभी के लिए। You can see, yes, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर मेरे स्क्रीन पर लेयर्स हैं। ये बिल्कुल बेस लेयर है जो कि ब्लैंक है राइट now and इसके ऊपर हम लेयर्स क्रिएट करते जाएंगे और सारी स्टेजेस और स्टेप्स मैं एक्सप्लेन करूंगा आपको। तो हाइड कर देते हैं इसको वापस, हम टैप करते हैं तो हाइड हो जाता है। जो एप्लीकेशन मैं यूज़ कर रहा हूँ उसका नाम है ibis paint x. आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। सो सबसे पहले uh, मैंने जो ब्रश सेलेक्ट किया है उसका नाम है पेंसिल ग्राफाइट। ये ब्रश सेलेक्ट कर रखा है मैंने। अब जाकर मैं एक स्केच बनाने की कोशिश करता हूँ। Let's begin. सो ये रफ शेप मैं बना रहा हूँ। सबसे पहले याद रखिए कि मेरा प्रोसेस हमेशा ऐसा रहता है कि मैं शुरुआत में काफ़ी रफ स्केचेस बनाता हूँ and then this is a process that I suggest you also follow, जिसमें पहले पहले हम बहुत ज़्यादा डिटेलिंग के बारे में नहीं सोचेंगे, हम ब्रॉड शेप्स बनाएंगे। सबसे पहले the big shapes, the big medium small approach. I always talk about this big medium small. The big is what you are looking at right now, the head shape. इसके अलावा अगर हमें इसमें बॉडी ऐड करना है उसके लिए भी एक शेप हम बनाएंगे कुछ इस तरह से एंड um, इस तरह से। ये हो गया front of the cat's body, this is the back of the cat's body, और इन दोनों को ज्वाइन करता हुआ इस तरह का एक शेप बनाएंगे। None of this is really you know final right now, है ना, क्योंकि जो शेप है उसको ब्रॉडली हम ले डाउन कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं कि इसमें हम चेंजेस नहीं कर सकते। ये वो स्टेज है जहाँ पर काफ़ी फ्री होते हुए हम बिल्कुल रफ स्केचिंग कर रहे हैं, राइट। इसके बाद हम फाइनल फाइनल जो लाइन वर्क करेंगे तब आप देखेंगे कि इसमें डिटेल वापस आने लगेगी। तो अब मैं लेग्स भी बनाता हूँ इसी कैट के। At the bottom I am making another shape, something like this, okay, and in the front मैं इस तरह से और शेप बना रहा हूँ। Step by step by step आप फॉलो करेंगे तो आप भी बना पाएंगे। बिल्कुल इजी है, बहुत डिफिकल्ट नहीं है। बिल्कुल step by step by step एक एक स्टेप बनाएंगे आप भी। Go ahead and do this, आप भी बनाइए। जैसा कि मैंने बोला, पॉज कर सकते हैं, रिवाइंड कर सकते हैं, वापस से देख सकते हैं अगर कोई दिक्कत हो तो।
चैनल पर काफ़ी सारे और भी आर्टवर्क्स हैं जिनके पूरे पूरे प्रोसेस वीडियोस हैं, उनको भी आप देख सकते हैं। ड्राइंग अ गर्ल, उसका भी नो एडिट्स प्रोसेस हमारे चैनल पर है। इसके अलावा बहुत सारे लाइव स्ट्रीम्स मैंने पहले की हुई हैं जिसमें पूरा का पूरा आर्टवर्क स्टार्ट टू फिनिश आपको बना के दिखाता हूँ मैं, एंड वो भी video आप देख सकते हैं, उसमें भी प्रोसेस एक्सप्लेन्ड रहता है। तो चैनल को ज़रा एक्सप्लोर करिए, और अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो go ahead and subscribe, because मैं बहुत सारी ऐसी प्रोसेस वीडियोस आपके लिए लेके आने वाला हूँ, और भी digital painting रिलेटेड स्टफ काफ़ी कुछ आने वाला है चैनल पर। सो या तो आप देख पा रहे हैं अभी जो शेप्स हैं वो बन चुकी हैं। आ, मुझे लग रहा है जो लेग है वो बराबर नहीं है, सबको एक लेवल पे लेके आने की कोशिश करता हूँ मैं। थोड़ा सा लंबा बनाते हैं इसको, right, and also the leg I am correcting it a little bit. Correct कर सकते हैं at this stage, like I said nothing is final. अब फेस के लिए ये जो आप फेस देख रहे हैं, uh, इसमें एक लाइन मैं बनाता हूँ जो कि सेंटर लाइन बनेगी। ये तो शेप हो गया uh, बिल्ली के चेहरे का, बट एक लाइन बनाते हैं जो कि सेंटर लाइन बन जाएगी, एंड उस सेंटर लाइन के बेसिस पर हम बाकी चीज़ें ऐड करेंगे इसमें, जैसे कि आँख। अगर आँख ऐड करना चाहें तो एक साइड पे एक आँख ऐसे बना सकते हैं और दूसरी तरफ एक और आँख ऐड कर सकते हैं कुछ इस तरह से। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे गैप कम है, यहाँ पे गैप ज़्यादा है। याद रखिएगा ये पर्सपेक्टिव में बना रहा हूँ मैं, यानी कि ये जो है थोड़ा सा दूर है, जिसकी वजह से उसमें जो साइज़ और उसकी जो डिस्टेंस है वो कम है, और यहाँ पे जो है थोड़ा सा डिस्टेंस ज़्यादा है, है ना। And now what else am I going to do, मैं यहाँ पर एक नोज़ के लिए भी एक शेप सा बना रहा हूँ, और सिमिलरली माउथ के अराउंड एक डिज़ाइन के लिए, यानी कि जो कलर डिफरेंस आता है स्किन में, उसके लिए कुछ शेप बना रहा हूँ इस तरह से। आप बनाइए, अभी अभी जैसा मैं दिखा रहा हूँ आप बनाते जाइए। आप भी uh, जब आप बनाएंगे खुद you will be able to understand what steps are these and why I am doing these things. इसके बाद यहाँ पर नोज़ के लिए एक सिंपल सा शेप मैं बना रहा हूँ, आप देख पा रहे हैं। मैंने जूम इन कर लिया है डॉक्यूमेंट को, पिंच करके जूम कर सकते हो आप, राइट। एंड um, अगर कोई मिस्टेक हो जाए तो अगर आप दो फिंगर से टैप करोगे तो अंडू कर सकते हो आप, है ना। Now moving down, I am going to go ahead and make the lips of this cat as well. <laughs> Simple सा नोज का शेप बनाया है हमने, मैं जूम आउट कर सकता हूँ। Um, let me go ahead make some changes to this. थोड़ा सा बड़ा करते हैं। Generally this is the shape of the nose that I have added, and एक माउथ भी ऐड करना चाहता हूँ, थोड़ा सा बड़ा करते हैं उसको, समथिंग लाइक दिस।
Yeah, I hope now you're able to see the entire shape of the face. Uh, मुंह बना रहा है काइंड ऑफ <laughs> जो बिल्ली है एक साइड से उसने मुंह बनाई हुई है and it's looking at some other person और character somewhere on the other side, है ना। रफ स्केच आपको दिख रहा है। अब जाकर probably you are able to see the entire, uh, character coming through. इसके ऊपर कुछ पैटर्न्स भी बनाएंगे, डिज़ाइन भी बनाएंगे, कलरिंग भी करेंगे, लाइन वर्क भी करेंगे, सारा कुछ बिल्कुल आपके सामने स्टेप बाय स्टेप मैं दिखाऊंगा। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। ईयर के लिए एक लाइन ऐसा बनाते हैं और एक लाइन ऐसी बनाते हैं जिससे कि आपको, अ, ये डिस्टिंक्शन है वो दिख जाए। ये इनर ईयर है, ये आउटर ईयर है, और दूसरी तरफ एक और बनाते हैं हम ईयर ऐसे, right. Now let me go ahead and start adding line art on top. अब line art is the process where I don't need to explain much. Basically मैं जो ये, अ, आर्ट वर्क है इस पे जो भी लाइंस को मैं सॉलिड बनाना चाहता हूँ उनको मैं एक लाइन वर्क दूंगा और उससे ये थोड़ा सा क्लीन लगने लगेगा। बट कैसे करूँगा मैं, what I'm going to do is I'm going to go into the layers, uh, panel once again, and इसमें मैं प्लस पे टैप, जब टैप करता हूँ तो एक नया लेयर बन जाता है और ये जो नीचे वाली लेयर है उस पर टैप करके उसकी ओपेसिटी के मैं थोड़ा सा कम कर लेता हूँ। इसकी ओपेसिटी को जब मैं कम करता हूँ इससे होता ये है कि ये जो स्केच वर्क हमने किया है वो हल्की हो जाती है और इसके ऊपर जो नई लेयर है उस लेयर पर अब जाकर मैं, अम, लाइन आर्ट बनाने वाला हूँ। Let me go ahead and pick a brush, hard turnip pen smooth, ये नाम है इस ब्रश का। देखते हैं, काफ़ी सही लग रहा है। तो मैं करने वाला हूँ अब जाकर लाइन वर्क, यानी कि पूरे लाइंस को बिल्कुल क्लीन एंड क्रिस्प बनाने वाला हूँ। देखते देखते आप भी कर सकते हैं और इसमें एक्सप्लेनेशन की ज़्यादा ज़रूरत नहीं, तो मैं फिर वापस आपसे बात करूँगा जब मैं नेक्स्ट स्टेप पर पहुँचूँ।
नाउ अब जबकि हमने लाइन वर्क कंप्लीट कर लिया है, इसके ऊपर मैं अब क्या करने वाला हूँ, कलर फिलिंग का प्रोसेस एक्सप्लेन करूँगा। Let's go ahead, first make another layer. एक लेयर बनाते हैं इन दोनों लेयर्स के नीचे। सो नीचे वाले लेयर पर टैप कर दिया है मैंने एंड फिर प्लस पे टैप करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं कि एक नया लेयर बन गया है, राइट। अब मैं पेंट बकेट सेलेक्ट करता हूँ। पेंट बकेट सेलेक्ट करके अब मैं जाकर कलर पिक करने वाला हूँ, something like a little bit in the purple zone. Why not? <laughs> Because it's a character we are creating. I'm just thinking, why keep it in the realistic color? कुछ अलग कलर करते हैं। Uh, एंड हाँ, एक और बात आपको ध्यान रखना होगा कि ये जो नीचे वाली लेयर है जो पहले हमने बनाई थी एज अ स्केच, उसे हम हाइड कर देंगे। अब देख सकते हैं आप कि कलर और लाइन सिर्फ आपको लाइन वर्क नज़र आ रही है और उसके नीचे वाला जो लेयर है वो दिख नहीं रहा है। अब जाकर मैं अगर कलर फिल करूं तो आप देख पाएंगे कि कलर पेंट एरिया से बाहर जा रहा है। तो इसे कैसे अवॉइड करें? अगर आपके साथ भी ये होता है तो ध्यान रखें, मैं डबल फिंगर से टैप करता हूं तो अंडू हो जाता है। तो ध्यान रखने लायक बात यह है कि ये जो लाइन वर्क है इसमें कुछ एरियाज में मैं वापस से ब्लैक कलर सेलेक्ट करता हूं, देखिए यहाँ पर जैसे कि गैप रह गई है, राइट। एंड उसी तरह मैं बाकी हर एरिया को चेक करता हूँ कि कहीं गैप तो नहीं रह गया जिसमें मैं कलर भरना चाह रहा हूँ। कलर अगर उस एरिया से बाहर चला जाएगा then it will not be nice. So मैं क्या करने वाला हूँ, मैंने चेक कर लिया, देखा कि कहीं से कलर बाहर तो नहीं जा रहा है। अब मैं नीचे वाले लेयर पे वापस जाता हूँ, पेंट बकेट को सेलेक्ट करता हूँ, जाता हूँ एंड पिक करता हूँ इस तरह का एक पर्पल शेड, पर्पल कैट बनाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। नीचे वाली लेयर पर जाकर कलर फिल करते हैं। अब आप देख सकते हैं कि कलर प्रॉपरली फिल हो जाता है एंड ये सिर्फ बाउंड्रीज के अंदर ही रहता है इस बार। ओके, नाउ अब हम इसके ऊपर पैटर्न्स बनाएंगे, डिजाइन्स बनाएंगे। That is what is going to make this kitty cat look really cute. Okay, so, uh, एक जो लेयर है जिसपे कलर है वो ये वाला लेयर हो गया। अब इसके ऊपर मैं एक नई लेयर बनाता हूँ और उसे इस लेयर पर क्लिप कर देता हूँ।
मैंने लेयर को क्लिप कर दिया है। अब जब मैंने क्लिप कर दिया है, इसका मतलब है कि जो भी चीज़ें या जो भी लाइन वर्क या पेंटिंग मैं करने वाला हूँ, अब वो इसी बाउंड्रीज के अंदर रहेगी, इससे बाहर नहीं जाएगी। Okay, so first things first, सबसे पहले मैं इसी बेस पर एक और पैटर्न बनाता हूँ। ओके, हम क्लिपिंग लेयर पर वापस जाएंगे, उससे पहले मैं वापस पहले वाले लेयर पे आ गया हूँ। वहाँ पर इस लेयर पर मैं एक लाइटर कलर लेता हूँ थोड़ा सा, और थोड़ा सा red kind of a shade, और थोड़ा सा रेड की ओर मूव किया है मैंने। ये कलर मैंने सेलेक्ट कर लिया है। करने के बाद अब मैं ब्रश का साइज़ थोड़ा बड़ा करने वाला हूँ और कुछ शेप बनाने वाला हूँ जो पहले हमने बनाया था माउथ के लिए, आपको याद होगा जो नोज़ वाला एरिया है उस पार्ट के लिए, एंड ऑल्सो जो नेक वाला रीजन है उसके लिए बना रहा हूँ मैं। आप भी कंटिन्यू करिए साथ में, साथ में बनाएंगे आप भी स्टेप बाय स्टेप, तो you will be able to follow. Yes, and ये एक और शेप मैंने बनाया कुछ इस तरह से, राइट। एंड इस लेयर का अगर आप चाहें तो अल्फा लॉक कर सकते हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि जो भी पेंट आप अप्लाई करने वाले हैं वो इस बाउंड्री से बाहर नहीं जाएगी। तो मैंने वो अल्फा लॉक कर दिया है, ब्रश का साइज़ थोड़ा बड़ा कर लिया है, जो नीचे स्लाइडर है उससे आप ब्रश का साइज़ एडजस्ट कर सकते हैं। कलर को फिल कर रहा हूँ मैं अभी। आप इस तरह पेंट भी कर सकते हैं या चाहें अगर आप कंफर्टेबल हैं तो पेंट बकेट लेकर भी कलर भर सकते हैं। सिमिलरली अभी मैं क्या करने वाला हूँ, इसके पैरों पर भी कुछ एरिया तक इस तरह से यही सिमिलर कलर के मार्क्स बनाने वाला हूँ, क्योंकि आपने बिल्लियों को देखा होगा उनके पाँव के पास थोड़ा सा डिफरेंट शेड होता है। That is the look I am going for here. इसके अलावा अब जबकि एक ये लेयर नई बना चुके हैं हम, इस लेयर पर अब हम इस पे कुछ पैटर्न्स ऐड करेंगे, और वो कैसे करेंगे ध्यान दीजिएगा इस बारे में। मैं जाता हूं और कलर पिक करता हूं थोड़ा सा darker red, something like this. Okay, colour बाद में भी चेंज किया जा सकता है, बट अभी आप देख लीजिए कि मैं मेथड क्या फॉलो कर रहा हूं। मैंने कलर सेलेक्ट कर लिया, नए लेयर पर हैं, और इस लेयर का ब्लेंड मोड जो है मैं मल्टीप्लाई पे सेट कर देता हूं। सेट करके अब देखिए क्या करता हूं मैं, ब्रश का साइज थोड़ा सा बड़ा रखा। अब मैं इस किटी कैट के बॉडी पर कुछ धारियां बनाने वाला हूं इस तरह से, एंड ये बिल्कुल अलग लेयर पर है, ये बेस लेयर पर नहीं है, इस बात का ध्यान रखिए। कंटिन्यू करता हूं मैं।
आप कलर को चाहें बाद में एडजस्ट कर सकते हैं, बट आप देख पा रहे होंगे आप जाकर बिल्ली मौसी के बॉडी पर कुछ पैटर्न्स बनने वाली हैं। चेहरे पर भी एंड दूसरी ओर भी, कानों के ऊपर। अभी इसको अलग लेयर पर बनाने का कोई मतलब है, ये मैं एक्सप्लेन करता हूँ आपको। अब देखिए, चाहे मैं इस लेयर को अगर उसकी ओपेसिटी कम करना चाहूँ तो मैं कम कर सकता हूँ, जिससे कि ये धारियों का जो कलर है वो थोड़ा सा अलग लगने लगेगा अभी। और फिर वापस से अगर थोड़ा इसे बढ़ाना चाहूँ तो वापस से बढ़ा सकता हूँ, या फिर अगर उन्हें चेंज करना चाहूँ, यानी कि अगर इन धारियों को फिर से मैं इरेजर से थोड़ा सा इरेज करना चाहूँ इस तरह से, या फिर उनका शेप चेंज करना चाहूँ, मैं सारी चीज़ें कर सकता हूँ बिना बेस कलर को डिस्टर्ब किए। तो ये सारी चीज़ें इस अलग लेयर पर हो रहा है जो कि मल्टीप्लाई पे सेट किया हुआ है। इसके अलावा एक और चीज़ मैं करने वाला हूँ, वो भी वापस मैं बेस पर जाके करता हूँ तो आपको शायद कंफ्यूजन ना हो। ये जो अ, कानों के अंदर वाला एरिया है उसमें हम दूसरा कलर अप्लाई करते हैं। Let's go ahead and pick a pinkish shade, something like this, okay. And मैं ब्रश से पेंट करता हूँ इसे, क्योंकि painting sometimes is a nice experience. Sorry, मैंने इरेजर लिया हुआ था, ब्रश यूज़ करिएगा, याद रखिएगा ब्रश यूज़ करना है आपको, इरेजर नहीं लेंगे। इरेजर लेंगे तो आपका पेंट जो है, जो भी आपने अप्लाई किया है वो इरेज हो जाएगा, जैसे अभी थोड़ी देर पहले हुआ था। Let me go back and paint in, yes, and also on the other side this kind of pink ears. Okay, so अब आप देख रहे हैं कि पूरी की पूरी बिल्ली में जो बेसिक कलर्स हैं वो सारी चीज़ें आ चुकी हैं, बट हम इसमें शेडोज और शेड्स भी ऐड करेंगे। उसके लिए थोड़ी सी एक्सपेरिमेंटेशन करेंगे, देखते हैं कैसे पैटर्न्स या टेक्सचर्स बनते हैं हम हमसे। अब इसी लेयर के ऊपर एक और नया लेयर क्रिएट करिए और इस लेयर को भी क्लिप कर दीजिए बेस वाले लेयर पर, राइट। ये जो एरो है ये आपको क्लिप करने में मदद करता है, आप टैप करते हैं तो क्लिप हो जाती है चीज़ें। देखिए ये जो मेथड्स मैं बता रहा हूँ, आप चाहे कोई भी कैरेक्टर बनाना चाहें उन सभी चीज़ों में ये चीज़ें अप्लाई होती हैं। तो अंडरस्टैंड द मेथड एंड आप अपनी you know टेस्ट के अकॉर्डिंग आप दूसरी चीज़ें भी ट्राई कर सकते हैं सिमिलर मेथड्स अप्लाई करते हुए। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, जो पहले मैंने कलर लिया था रेडिश ब्राउन एंड फिर से वापस से वैसा सा ही कलर लेता हूँ ओके। अब इसको लेकर इसको लेकर मैं ब्रश अब कुछ अलग तरह का चुनने वाला हूँ जिससे कि मुझे थोड़ा सा टेक्सचर मिले। आम, देखते हैं कौन से ब्रशेस अच्छी लगेंगी। मैं कोशिश करूँगा, मैं एक्सपेरिमेंट करूँगा और देखूँगा क्या अच्छा लगने लगेगा। आम, ये वाला ब्रश अच्छा लग रहा है, इसका नाम है गुआश ओपाक, या फिर कोई दूसरा ब्रश भी एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। डिपेंड्स आपको किस तरह के लुक की ज़रूरत है एंड उसको कैसे अप्लाई करना है, वो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ। वाटर कलर ये भी अच्छा लग रहा है वैसे। तो let me go ahead and use water colour and उसको लेकर मैं जो चीज़ें अभी करने वाला हूँ, ध्यान दीजिएगा, नए लेयर पर, एक नए लेयर पर जिसका अभी तो ब्लेंड मोड नॉर्मल है, मैं जा रहा हूँ और I will go ahead and paint in the shadow something like this, because ये अलग लेयर पर है, you don't have to worry अगर अंदर आ गया है थोड़ा सा, हम एरेज कर सकते हैं। इसी की तरह मैं बेली एरिया में भी यही चीज़ करता हूँ, नेक के पास भी यही चीज़ करता हूँ, और जो फेस का एरिया है उसके पास भी ऐसे शेडो अप्लाई करता हूँ। आप डरिएगा नहीं, जो भी हो रहा है वो अलग लेयर पर हो रहा है, so you are not spoiling anything, everything is happening on a separate layer on its own. Okay, now ये जो चीज़ें मैं कर रहा हूँ ये आपको लग सकता है कि स्प्रेड uh, हो रहा है या फिर everywhere in the entire area it's coming in, but that's not the case. मैं आपको दिखाऊंगा। अब इस लेयर को, इसका जो ब्लेंड मोड है आप चाहे चेंज कर सकते हैं, कलर बर्न पे सेट कर सकते हैं, लीनियर बर्न पे सेट कर सकते हैं। सपोज लीनियर बर्न पे हमने सेट किया, फिर भी शायद काफ़ी डार्क लग रहा है और जो जो एरियाज में उसे नहीं होना चाहिए वहाँ से हम पहले एरेज करते हैं। Let's go ahead and erase wherever we don't need it. So हमें यहाँ पर से इसे एरेज करना है तो हम एरेज कर रहे हैं ओनली द शैडो लेयर. याद रखिए ये जो लेयर है, जो शैडो वाला लेयर बनाया था हमने, उसी लेयर को सेलेक्ट करके मैं एरेज कर रहा हूँ ताकि बाकी चीज़ों को डिस्टर्ब ना करूँ। Same thing with the ears also, I am erasing what I don't need here. And also brush का साइज़ बड़ा करते हैं। इसकी एजेस काफ़ी हार्ड लग रही है मुझे, तो मैं ब्रश को चेंज कर सकता हूँ, चाहे मैं ब्रश को उसी तरह का बना सकता हूँ जैसा कि वो पेंट अप्लाइड था। मैंने वापस से ब्रश में भी वाटर कलर जो है सेलेक्ट कर लिया है। अब मैं जब एरेज करूँगा तो एरेज भी उसी तरह से होगा जैसे कि पेंट अप्लाई हो रहा था, है ना, जिससे कि हमारी एजेस जो हैं रफ लगे, बिल्कुल क्लीन ना लगे। इससे होता यह है कि जो बिल्ली है या फिर कैट का जो बॉडी पर टेक्सचर है वो मेंटेन रहता है, लगता है जैसे फरी सा है वो, बिल्कुल फ्लैट सा नहीं लगेगा, वो थोड़ा सा फरी लगेगा। मैंने इरेज कर दिया वापस। एंड uh, लेग्स के पास भी जहाँ पर थोड़ा सा एक्सीड कर रहा था, बाउंड्रीज के बाहर आ रहा था, वहाँ पर भी मैं एरेज कर देता हूँ। एंड अब जाकर आप इस लेयर की ओपेसिटी चाहे कम कर सकते हैं एंड जिसकी वजह से इसमें एक शेड सा आ जाएगा, आप देख पा रहे हैं। एंड ऐसे ही कुछ और मज़ेदार टेक्सचर्स कोशिश कर सकते हैं हम। Let me go ahead and make it a little more lighter, थोड़ा और लाइट कर देते हैं। एंड इरेजर से वापस इरेजर को भी लेकर मैं थोड़ा और, um, इसे भी एरेज करके थोड़ा ब्लेंड करने की कोशिश करता हूँ। आप देख पा रहे होंगे मैं हल्के से ब्रश को इसके ऊपर मूव कर रहा हूँ, जिससे कि कलर थोड़ा सा ग्रेजुअली फेड हो रहा है, जो, जो कि शैडो को थोड़ा और ग्रेजुअल बना रहा है, राइट। इसी तरह से मैं पूरे पूरे किटी कैट के बॉडी पर भी कुछ और टेक्सचर्स ऐड करने वाला हूँ। अ, नया लेयर क्रिएट करते हैं, फिर से वापस से उसे क्लिप कर देते हैं। सारी, सारी चीज़ें देख सकते हैं आप, ये वाली layer three four five, all three layers are clip to the base layer here. अब इस लेयर पर सिर्फ एक चीज़ करने की सोच रहा हूँ मैं, वो है कि इसे थोड़ा सा, अ, वाटर कलर सा इफेक्ट देते हैं। वो कैसे कर सकते हैं? क्रेयॉन नाम का एक ब्रश है जो मैंने सेलेक्ट कर लिया है। इसके कुछ सेटिंग्स मैं एडजस्ट कर रहा हूँ, जैसी ओपेसिटी एट द स्टार्ट. आप देख पा रहे हैं जैसे मैं स्लाइडर्स मूव कर रहा हूँ और कौन-कौन से ऑप्शंस में जाकर क्या चेंजेस कर रहा हूँ। आप भी चाहें तो कुछ एडजस्टमेंट्स चेंज करके देख सकते हैं, जैसे कि jitter position, jitter thickness. Jitter का मतलब होता है कि साइज़ कितना अलग होता है डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस में ब्रश के अंदर। और एंगल भी चेंज करके देख सकते हैं, स्पेसिंग भी चेंज करके देख सकते हैं। इन सारी चीज़ों की वजह से ब्रश जो है बिल्कुल स्ट्रेट या फ्लैट ना होकर थोड़ा सा और, अम, यू नो डायनामिक बन जाता है, या फिर उसमें काफ़ी सारी वेरिएशन आ जाती है। अब इस ब्रश को लेकर मैं किटी कैट के बॉडी के ऊपर इस तरह से बिल्कुल रैंडम से टेक्सचर्स बना रहा हूँ। अभी ये अलग लेयर पर हो रहा है सारा काम एंड कलर जो आप देख सकते हैं थोड़ा पिंकिश सा शेड लिया हुआ है। इसके बाद इरेजर लेकर मैं कुछ एरियाज़ को क्लीन अप कर रहा हूँ जहाँ पर मैं इतना स्ट्रॉन्ग वो, अ, शेड जो है या फिर जो टेक्सचर जो हमने क्रिएट किया है वो नहीं चाहता। इस लेयर की ओपेसिटी थोड़ी सी कम कर दी है मैंने, तो जो कलर है इतना स्ट्रॉन्ग नहीं दिख रहा है अब। ऑल्सो इसकी ब्लेंड मोड भी चेंज करके देख सकते हैं, मल्टीप्लाई पे सेट कर देते हैं तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लुक देता है ये। नीचे वाले लेयर के साथ मिक्स होकर थोड़ा सा डार्कर शेड दिखने लगता है। इरेजर लेकर कुछ कुछ एरियाज़ को मैं वापस से इस तरह से एरेज कर रहा हूँ।
एंड फाइनली मुंह के नीचे एक छोटा सा इस तरह का शैडो एरिया ऐड करेंगे। एंड अब आप देख पा रहे होंगे कि अपनी बिल्ली मौसी हो गई है तैयार। अब एक और चीज़ हम ट्राई कर सकते हैं, वो है कि ये जो लेयर बनी हुई है लाइन आर्ट वाली, इसको डुप्लीकेट करते हैं हम। डुप्लीकेट लेयर करने के बाद पहले वाले लेयर को मैं हाइड कर देता हूँ और इस स्केच लेयर पर से सिर्फ और सिर्फ, अम, आँखों वाली एरिया और माउथ वाली एरिया को रहने देता हूँ, बाकी सारी चीज़ों को मैं एरेज कर देता हूँ। एरेजर पिक कर लिया है मैंने, अब जाकर मैं एरेज कर रहा हूँ, आप देख पा रहे होंगे, जिसकी वजह से एक काफ़ी इंटरेस्टिंग पैटर्न बन रहा है। यानी कि जहाँ पर भी लाइन था वहाँ पर सिर्फ ब्लैंक एरियाज नज़र आती हैं और जहाँ पर आँखें हैं वहाँ पर आँखें बच जाती हैं और बाकी एरियाज में सिर्फ आपको कलर दिखता है, अब कोई लाइन आर्ट नहीं दिखती। Only line art that is remaining is in the eyes and in the mouth area. I hope आपको ये देख के मज़ा आया। I hope you learn something today and you enjoyed watching this. मैं चाहता हूँ आप भी कोशिश करें, ड्रॉ करें इसको, ऐसे टेक्निक्स को यूज़ करें, and I am sure that you are going to have a lot of, uh, fun doing it. Uh, go ahead, like this video if you enjoyed this, and, uh, like I always say, uh, stay strong and keep creating. I'll see you in the next video. तब तक के लिए take care, have fun, bye bye.